नवस्कार दोस्तों आज की राशी फल में आप सभी का स्वागत है तो कैसे रहने वाला है आज आपका दीन? क्या कहते हैं आपकी सितारे? परकिन बातों का आपको रखने चीए ध्यान आइए जान लेते हैं 17 नौंबर 2030 का राशी फल जोइन महात्मागान युनिवर्सटी फर प्रोग्राम्स लाइक फार्मसी, डी फार्मा, बी फार्मा, मेरिकल लाब टेकनोलजी, फिजियो थेरेपी, लाइन असेश्च प्रोग्राम्स, फर एद्मिशन कॉल 8800697058 चलेगा और आप उन्नती कर सकते हैं अगली राशी है विरिशवरासी, विरिशवरासी के जातकों के लिए आज का दिन बहुत ही शुपकारी रहेगा आज आप कीट के हुए सभी कारे पूरे हो सकتے हैं जिटको पूरा करने के लिए आप बहुत दिनों से कोशिश कर रहे थे आज आपके परिवार में किसी परकार का कोई धार्मी कारे क्रम हो सकता है आज आपका सारा दिन उसी में व्यती ठुका और आप खुश भी रहेंगे यदि आप से और मार्केट में पैसा लगाना चाते हैं तो आप धन का निवेस करने से बचे अन्यात आपको घटा हो सकता है अगली राशी या मिथुन राशी परक राशी के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा बेपार करने वाले जातकों के बात करें तो बेपार में आपको आर्थी गूप से अधिक लाब मिल सकता है आज आपकी मुलाकात आपकी किसी पूराने मित्र से हो सकता है और आप अपने मित्र के साथ कहीं बाहर घुमने भी जा सकते हैं आज आपके घर में बुजूरों का आशिरबाद आप पर हमेशा बना रहेगा अगली राशी है सिहरासी, सिहरासी के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा अगली राशी है करने राशी, करने राशी के जातकों के लिए आज का दिन थोड़ा परसाणी भरा रच सकता है वेपार करने वाले जातकों की बात करें तो आपका बिजनेस में नफा नुक्सान लगा रहेगा परंतु आपको घबराना नहीं है, बल्कि उसका सामना करना है आज आपके जीवन साथे के साथ छोटी मोटी बातों पर बहस हो सकती है इसलिए आप अपनी वाणी पर सहीम रखें अगली रासी है तुला राशी बिश्री रासी के जातकों के लिए आज का दिन ठीक ठाक रहेगा आपकी सिहत की बात करें तो आज आपकी सिहत समाने रहेगी आपको किसी परकार का कोई कष्ट नहीं रहेगा यदि आप बेपार में कोई नया कार शुरू करना चारते हैं तो किसी अनुभवी व्यक्ति का सला अवस्य लें आज आप अपने प्रेमी के साथ बहुत अधिक खुश रहेंगे तदा उनके साथ आप कहीं बाहर भी घुमने जा सकते हैं अगली राशी है धनु राशी रहेगा आज आपको किसी परकार का शारेरिक या मानसी कष्ट हो सकता है आज आप सारा दिन तनाव महसुस करेंगे प्रन्तु आप अपने दिमाग को कहीं और डाइबॉट करें तो आपका दिन ठीक रहेगा और आपको टेंशन भी कम होगी आज आपको अपने किसी रिस्तेज़ार से कोई दूखत समचार मिल सकता है जिसके कराण आप अधिक दूखी होंगे सिहत की बात करें तो आपका स्वास्त नर्म रहेगा जिसके कराण आपको डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है आप अपने खान-पन का विशेश जिद्यान रखें बाहर का खाना खाने से प्रहीजर करें लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा आज शाम के समय आप अपने दोस्तों के साथ एक हसीन शाम गुजार सकते हैं जो आपको जिन्दी के भर्यात रहेगी आप अपने दोस्तों के साथ बैटकर पुरानी बाते ता जाकर सकते हैं नोकरी करने वाले जात्कों के लिए आज का दिन समाने रहेगा आपके कारे का प्रेशन नहीं रहेगा आप अपनी सिहत के प्रती अपनी लापरवाही ना बरते हैं अपने था आपकी तवियत खराब हो सकती है आशाम के समय आपके घर में किसी रिस्तेदर का आगमन हो सकता है जिसे देखकर आपको बहुत अधिक प्रसंता होगी तो ये था 17 नॉमबर 2023 का राशिफल आपको ये राशिफल कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्षिन में कमेंट करके ज़रूर बताएं तिस दुनिया की तवाम बड़ी कबरों के लिए देखते रहें साथ को लाग निश्तेदर नमस्क्तर